अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ ग्रेड टेंथ। बेटा आप लोगों ने चैप्टर नंबर फोर का लैंग्वेजेस स्टार्ट किया हुआ था, languages languages of Pakistan, Urdu और पश्तो दोनों हमने कर लिया था। नेक्स्ट था हमारा पंजाबी, ठीक है। तो पंजाबी लैंग्वेज जो है उसके हवाले से डिस्कस करते हैं। पंजाबी लैंग्वेज is spoken. अब वो कहता है कि पंजाबी ज़ुबान जो है वो is spoken in its true form in the northern Punjab. Basically वो कहता है कि पंजाबी ज़ुबान जो है वो नॉर्दर्न यानी शुमाली पंजाब जो है उसके जो इलाके हैं उसमें बोली जाती है। और Punjabi has a rich literary tradition, और पंजाबी का जो रिच लिटरेरी ट्रेडिशन यानी अदबी लिहाज से ये बहुत ही रवायती अदब जो है उससे भरपूर है। Dohe and mystical poetry of Baba Farid are very famous. अब वो कहता है मिस्टिकल पोइट्री जो है वो सूफियाना कलाम कलाम जो है बाबा फरीद का वो बहुत ज़्यादा मशहूर है। Baba Farid, Bulleh Shah, Sultan Bahu and Waris Shah are among the greatest poets of Punjabi language. अब वो कहता है ये तमाम वो लोग हैं जो कि पंजाबी शायरी के बहुत ही ज़्यादा अहम जो है शख्सियात हैं, जो शोहरा में जिनका शुमार होता है पंजाबी शायरी के लिए। और वो कहता है कि सुल्तान बाहू रोट, सुल्तान बाहू जो है उसने लिखा है मिस्टिकल पोइट्री आरिफाना कलाम in the seventh century, seventeen century, सत्रहवीं सदी में जो है उन्होंने आरिफाना कलाम जो है वो लिखना शुरू किया। Then Waris Shah compose Heer Ranjha in the famous in the form of Masnavi. अब वो कहता है कि उसके बाद वारिस शाह जो हैं उन्होंने हीर रांझा लिखी, यानी एक रोमानवी दास्तान उन्होंने लिखी है, लोक दास्तान, जो कि मसनवी की सूरत में उन्होंने उसको राइट किया है। यानी जो है वो एक ऐसी किस्सा गोई की फॉर्म में है कि मसनवी की सूरत में उसको जो है लिखा गया है। उसके बाद वो कहता है कि these poets have made immense contributions to the development of Punjabi language through their poetry. और वो कहता है कि बेसिकली ये जो शायर हैं इन्होंने पंजाबी जो शायरी है उसके लिए बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है, यानी अपना बहुत ज़्यादा, और सबसे ज़्यादा जो है पंजाबी ज़ुबान जो है उसमें बहुत ज़्यादा जो है वो काम हुआ है। तो इसलिए वो कहता है कि ये तमाम जो शोरा हैं इन्होंने पंजाबी जो लैंग्वेज है, पंजाबी अदब जो है उसको बहुत ज़्यादा जो है वो आगे लेकर गए हैं। फिर उसके बाद आ जाता है हमारे पास सिंधी। सिंधी के हवाले से अगर देखा जाए तो Sindhi language is based on Sanskrit and Prakrit which were spoken in the Sindh during the Aryan period. अब वो कहता है कि सिंधी ज़ुबान जो है वो बेसिकली बेस करती है संस्कृत और प्रकृति ज़ुबान के ऊपर, और जो कि पुराने ज़मानों में जब आर्याओं का दौर था तो उस ज़माने में सिंध में बोली जाती थी। संस्कृत बेसिकली हिंदुओं की जो पुरानी ज़ुबान है, आर्याई लोग जो हैं उनकी बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट लैंग्वेज थी। और after the arrival of the Arab traders and conquerors अब वो कहता है कि जो अरब ताजिर आए और कॉन्क्वरर जो फ़ातेह आए, Sindhi assimilated a vast number of Arabic vocabulary. Sindhi जो है उसमें बहुत ज़्यादा जो है अरबी वोकेबलरी या अरबी ज़ख़ीरा अल्फाज जो है वो शामिल हुए हैं। And the script was also change to Arabic और इसका जो स्क्रिप्ट है या इसका रस्म ख़त जो है वो तब्दील हुआ है अरबी ज़ुबान में। शाह अब्दुल लतीफ़ भट्टाई, सचल सरमस्त। अब वो कहता है कि शाह अब्दुल लतीफ़ भट्टाई हैं, ठीक है, सचल सरमस्त हैं, उसके बाद अब्दुल कदीर बदील हैं और are the among the most famous writers यानी ये वो लोग हैं जिन्होंने सिंधी अदब को बहुत ज़्यादा फ़रोग़ दिया है और ये मुसन्निफ़ जो हैं इन्होंने बहुत काम किया है ऑफ the Sindhi language Sindhi ज़ुबान में इन्होंने बहुत ज़्यादा चीज़ें लिखी हैं। And their contributions to the development of Sindhi as literary language can not be overstated यानी इन लोगों की वजह से सिंधी ज़ुबान को जो अदबी ज़ुबान का दर्जा मिला है या उसकी तरक्की हुई है, उसको फ़रोग़ मिला है, तो इन लोगों का जो कंट्रीब्यूशन है उसको जो है बयान नहीं किया जा सकता। मिर्ज़ा कलीच बेग हैं 1853 1929 मिर्ज़ा कलीच बेग जो है उन्होंने अठारह सौ अठारह सौ तिरपन से उन्नीस सौ उनतीस तक इंट्रोड्यूस किया है the modern genre of novel अदबी शाहकार। जॉनर कहेंगे अदबी शाहकार या नावल जो है उन्होंने शुरू किया इनटू सिंधी लैंग्वेज सिंधी ज़ुबान में। And he also translated several literary classic of the western world into the Sindhi और उन्होंने कई जो मगरबी किताबें थी, मगरबी अदबी किताबें थी, उनका भी जो है उसका तर्जुमे किए हैं, ठीक है? तो बेसिकली जो है वो फ़र्स्ट नावल की बात कर रहा है कि पहला नावल जो है वो सिंधी ज़ुबान में जो है वो शाया हुआ। बलोची है, बलोची ज़ुबान में अगर देखें तो apart from the many parts of Balochistan यानी बलोचिस्तान के कई जो इलाके हैं उनमें अगर देखा जाए तो उसके अलावा Baloch Balochi spoken and understood in the parts of Dera Ismail Khan in southern Khyber Pakhtunkhwa. अब वो कहता है कि बेसिकली अगर देखा जाए तो बलोची बलोचिस्तान में बोली जाती है, लेकिन ये है कि उसके अलावा भी ये डेरा इस्माइल ख़ान में बोली भी जाती है, समझी जाती है इन साउदर्न खैबर पख्तूनख्वा खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी इलाकों में, in parts of Dera Ghazi Khan in southern Punjab और जो मगरबी पंजाब के इलाके हैं वहाँ पर डेरा गाज़ी ख़ान में ये बोली जाती है and in parts of Sindh और सिंध के बहुत सारे इलाकों में भी जो है सिंधी बलोची ज़बान बोली जाती है, क्योंकि आपको पता है कि सिंध के साथ बलूचिस्तान का साहिल लगता है मकरान के इलाकों में, तो इस तरह से वो आपस में जो है वो माइग्रेशंस और आपस में जो लोगों के ताल्लुकात हैं, तिजारत है, उस हवाले से जो है ज़ुबानें जो हैं आपस में जो बोली जाती हैं उनकी वजह से फ़रोग़ मिलता है। Balochi epic poetry reflect the nomadic lifestyle of its creators. अब वो कहता है कि जो इसको क्रिएट करने वाले लोग हैं इस ज़ुबान को, उनमें अगर देखा जाए तो उनका जो नोमेडिक लाइफस्टाइल है, यानी जो खाना बदोशी वाली ज़िंदगी है, आपने देखा होगा बलूचिस्तान में ज़्यादातर लोग जो है भेड़ बकरियां पालते हैं और खाना बदोश यानी ट्रैवल करते रहते हैं एक जगह से दूसरी जगह, तो इसलिए वो उनकी शायरी में रिफ्लेक्ट करती है, यानी उसका अक्स हमें उनकी शायरी में नज़र आता है। और बलोची शायरी जो है वो एपिक पोइट्री है, यानी रज़मिया शायरी है, ठीक है। तो इसलिए जो है वो कहता है कि उसमें उनकी झलक नज़र आती है। And narrates and glorifies the valiant deeds of their tribal heroes. अब वो कहता है कि जिन लोगों ने इस ज़ुबान को क्रिएट किया है, बनाया है, नरेट यानी उसको आगे तशरीह की है, एंड ग्लोरीफाइज और इसकी शान और शौकत जो है उसको ग्लोरीफाई किया है। तो बेसिकली उसमें उनके जो ट्राइबल या सरदार जो हैं, जो हीरो हैं उनके, जो उनकी ब्रेवरी के किस्से हैं, वो उनका उसमें तज़किरा आता है। तो इसलिए ब्रेवरी या बहादुरी के तज़किरे जो किए जाते हैं उस हवाले से उसको रज़मिया शायरी कहते हैं। मास Mast Tawakali and Mol and Mulla Fazal are celebrated poet of Balochi language. अब वो कहता है बलोची ज़ुबान के जो सबसे ज़्यादा मशहूर जो शायर हैं वो मस्त तवक्कली है, मुल्ला फ़ज़ल है, और ये तमाम शायर जो है वो बहुत ज़्यादा जो है उन्होंने इस ज़ुबान के लिए काम किया है। जी तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट है हमारे पास ब्राहवी लैंग्वेज जो है उसके हवाले से हम पढ़ेंगे ब्राहवी, ठीक है। Brahui is one of the oldest language of the Indus Valley region. अब वो कहता है कि ये पुरानी ज़ुबान है, यानी बहुत पुरानी ज़ुबान है, लेकिन कौन से इलाके की? इंडस वैली रीजन, यानी सिंध की जो वादी है उसके इलाके की। And it is spoken in east, और ये मशरक़ी इलाकों में भी बोली जाती है, एंड सेंट्रल सिंध और मरकज़ी सिंध के जो इलाके हैं उनमें भी। In parts of the southern Punjab, जनूबी पंजाब के इलाकों में, and in the coastal areas of southern Balochistan, और जो बलूचिस्तान के जनूबी बलूचिस्तान के साहिली इलाके हैं उनमें भी बहुत ज़्यादा बोली जाती है। Because of the nomadic way of life of its speakers, अब वो कहता है कि जो इसके बोलने वाले हैं उनका जो नोमेडिक वे ऑफ लाइफ है, यानी उनकी खाना बदोशी वाला जो तर्ज ज़िंदगी है उसकी वजह से the language has been influenced by the regional languages. तो ये ज़ुबान बेसिकली जो इलाकाई ज़ुबानें हैं उनसे ज़्यादा मुतासर है, and which it came into contact, और जिसकी वजह से ये जो है वो सब एक दूसरे के साथ राब्ते की ज़ुबान के हवाले से जो है वो मुतासर करती है। बेसिकली वो कहता है कि ये ज़्यादातर जो कांटेक्ट में या एक दूसरे से जो रीजनल लोग थे वो एक दूसरे से जब बोलते थे, बात करते थे, तो उससे मुतासरा ज़ुबान है, और जिसकी वजह से फिर आगे जो है ये इस सूरत में हमारे सामने मौजूद है। इन रीसेंट हिस्ट्री, अब वो कहता है जो हालिया हमारी तारीख़ है उसके हवाले से देखा जाए तो Brahui Brahui has seen great progress. Brahui जो है उसने बहुत ज़्यादा तरक्की की है। And apart from the translation of the Holy Quran, अब वो कहता है कि कुरान पाक का जो तर्जुमा है उसके अलावा भी अगर देखा जाए तो much has been written in the language on the On the religious, educational and the literary subjects. अब वो कहता है कि अगर देखा जाए तो सिर्फ इसमें कुरान पाक का ही तर्जुमा नहीं हुआ, बल्कि जो है जो हमारी मजहबी किताबें हैं उनके भी तराजम किए गए हैं और तालीमी हवाले से भी जो है जो एजुकेशनल जो पॉइंट ऑफ व्यू है उस नज़र से भी जो है बहुत सारी किताबें जो है लिखी गई हैं और उनके तराजम किए गए हैं। और उसके अलावा अदबी जो सब्जेक्ट्स हैं यानी अदब के लिहाज से भी इस ज़ुबान को बहुत ज़्यादा तरक्की दी गई है। फिर आगे है Malik Dad is among the most famous poets. Malik Dad जो है वो इसके सबसे मशहूर जो शायर हैं उनमें शुमार होता है ऑफ this language, इस ज़ुबान के। अब वो कहता है कि बेसिकली ये जो तमाम शायर जो हैं वो इन लोगों ने इन तमाम ज़ुबानों को फ़रोग़ दिया है और इनके लिए जो है डेवलपमेंट जो है उसका काम किया है। अब आगे हिंदको, कश्मीरी और सराइकी है, इसको हम नेक्स्ट उसमें डिस्कस करेंगे। I hope आपको समझ आ गई होगी। Thank you students.